Hello friends, welcome to my channel. तो कैसे हैं आप सब? आज हम यहाँ बनाने जा रहे हैं बनाना केक। ये देखिए, ये कुछ इस तरह से बनकर रेडी हो जाएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए यहाँ सबसे पहले मुझे चाहिए दो केले। ये मैंने एकदम गले हुए, पके हुए केले ले लिए थे। इसका मैंने छिलका उतार दिया है और इसे हम अब इस तरह से कट कर लेंगे। इस तरह से आप केक बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं। ये बच्चों को, बड़ों को, सबको बहुत पसंद आता है। ये देखिए, इसे हमें ब्लेंड करना है। तो यहाँ मैंने एक कप के करीब चीनी ऐड कर दी है। एक चौथाई कप यहाँ मैंने तेल ले लिया है। ये मैंने रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है। एक छोटा चम्मच मैंने वनीला एसेंस का लिया है। आप चाहें तो दालचीनी का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। आधा चम्मच के करीब मैंने यहाँ नमक ऐड किया है। आधा कप के करीब यहाँ मैंने दूध लिया है। ये दूध रूम टेम्परेचर पे था। इन सबको हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। एक स्मूथ पेस्ट हमें रेडी करना है। ये देखिए, ये इस तरह से कुछ बन जाएगा। अब इसे मैं दूसरे बर्तन में डाल दूँगी। अब हमें इसमें डेढ़ कप के करीब मैदा डालना है। मैदे को आप छानते हुए डालिएगा। ये मैंने डेढ़ कप के करीब लिया है। यहाँ मैं आधा कप और ले लेती हूँ। इसे भी मैं इसी तरह से छान दूँगी। ये देखिए, अब हम इसमें एक टेबलस्पून के करीब बेकिंग पाउडर यूज़ किया है। आधा टेबलस्पून बेकिंग सोडा ऐड किया है। अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। याद रखिएगा, एकदम प्रॉपर मिक्स करना है आपको। आप चाहे तो विस्कर की हेल्प से भी विस्क कर सकते हैं इसको अच्छे से। इसमें कोई भी लम्स नहीं रहना चाहिए, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। ये देखिए, एकदम स्मूथ इसका बैटर बनकर तैयार हो चुका है। अब मैंने यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड किए। आप चाहे तो चोको चिप्स या कुछ भी अपनी चॉइस का ऐड कर सकते हैं। यहाँ मैंने बादाम और पिस्ता लिया था। ये देखिए, हमारा केक बैटर एकदम बनकर तैयार है। अब मैं बेकिंग ट्रे को अच्छे से ग्रीसिंग कर दूँगी।
सारा बैटर हम इस बेकिंग ट्रे में डाल देंगे। ये देखिए, अब ऊपर से मैंने यहाँ चेरी ऐड किया है। मेरे पास चेरी अवेलेबल थी तो मैंने उसको यूज़ कर लिया इस तरह से। कुछ मैंने यहाँ पे बादाम के टुकड़े डाल दिए हैं। अब हम इसे अवन में रख देंगे। टेम्परेचर मुझे 180 डिग्री सेल्सियस पे सेट करना है, तकरीबन 40 मिनट के लिए। ये देखिए, मैंने यहाँ पे 40 मिनट के लिए इसको 180 डिग्री सेल्सियस पे पकने के लिए रख दिया है। ये देखिए, पकने के बाद ये कुछ इस तरह से आपको दिखेगा। कितनी अच्छी तरीके से ये बेक हो चुका है। आप इसका कलर, आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं। आप टूथपिक की हेल्प से इसको चेक भी कर सकते हैं कि ये अच्छे से गल गया है अंदर से, कच्चा तो नहीं रह गया है। ये देखिए, टूथपिक एकदम साफ़ निकल के आई है। इसका मतलब ये अच्छे से हमारा केक जो है पक चुका है। अब हम इसे डीमोल्ड कर देंगे। ये देखिए, मैंने केक निकाल दिया था। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से केक बनकर रेडी हुआ है। मैं इसे यहाँ पीसीस में कट कर लूँगी। आप कैसे भी पीसीस कर सकते हैं। और इसकी सबसे अच्छी बात है, आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। ये देखिए कितना स्पॉन्जी बना है एकदम। आप इसे अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। ये देखिए मैंने इस तरह से कट करके पीसीस में रख लिया है। उसके बाद मैंने इसे एक एयर टाइट बॉक्स में रख दिया था। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.